नमस्ते में हूं देव आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर आप मेंसे काफी लोगों ने मुझे हमेशा कॉमेंट में पूछा है कि ये जो टूल है स्लिप टूल ये क्या काम करता है और अगर काम करता है तो किस तरह से हमें करना चाहिए ये बहुत ही इंपॉर्टन टूल है मैं अपने काफी गानों में यूज करता हूँ अगर आप मेरा ये सॉंग सुने नॉलेज तो ये जब स्टार्ट ही होता है तो बहुत सारे लग-लग मैलेडीज और सैंपल्स मिलाके कॉंपिंग वे रख की होती है आप देखेंगे स्टार्टिंग ही बड़ी इसकी इंटरस्टिंग सी होती है वो जो है वो मैंने जब बनाई थी वो स्लिप टूल का भी काफी इस्तेमाल किया था तो जल्दी से आपको पताता हूँ ये किस तरह से काम करती है मैं ट्रोनों फिल हाला उफ करते हैं थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ हमारा नया अल्टिमेट कॉड्स सैंपल बैक यहां से मैंने कोई भी एक लूप ले लेता हूँ चलिए और यहां रखी एक बार सुन लेते हैं चलिए बहुत बढ़िया अब देखिए मैं क्या करने वाला हूँ सबसे पहले मैंने स्लाइस टू लिया और कहीं से भी मैं कटिंग कर दूँगा चलिए फॉर इक्जाम्पल यह सेक्शिन काटा और एक यह सेक्शिन काट लेते हैं ठीक है अब मैं क्या करने वाला हूँ मैंने यहाँ पे लिया Slip Tool Slip Tool क्या करेगा पहले मैं आपको दिखा देता हूँ में से अलग यह पीस निकाल दिया है Slip Tool क्या करता है उतने ही एरिया में तीन से चार के बीच जो हमारा बार है अगर मैंने इसे पकड़ा तो उसी sample को वो आगे पीछे move करेगा ये देखिए उसकी timing के साथ वो खेलेगा रहेगी वो ही जगा कि third bar पे वो start हो रहा है for example अगर मैं यहां से start कर दूँ उसी sample को फिर मैंने सुचा यहां से कर लेता हूँ आप देख रहे हैं किसी भी sample किसी भी loop आप अलग-लग loops को जोड़के कितनी ही interesting चीज इस तरह से बना सकते हैं चलिए मैं इसको थोड़ा ऐसे कर लेता हूँ और जो ये वाला है इसको भी पकड़के थोड़ा ऐसे कर लेते हैं पूरी loop सुनते हैं और एकदम seamless बनेगी आपको लगेगा हाँ कुछ अच्छा ही बना है तो किसी की loop लिए किसी का sample लिया हम इस तरह से खेल सकते हैं बहुत ही नई-नई चीज़े बन जाती हैं आप देख रहे हैं कितनी interesting चीज़ आप चाहें तो इसको भी पकड़के अब यह देखें बिल्कुल end आ गया अब देख रहें किस तरह से move होती है मैंने यहाँ इस ऐसे कर दिया इसको थोड़ा यूं कर लेते हैं इसकी starting यूं देख लेते हैं perfect loop एकदम seamless vocal chops के साथ बहुत अच्छे चीज़ कर सकते हैं percussion के साथ बहुत अच्छी चीज़ कर सकते हैं किसी गाने की riff बनानी हो कोई song starter intro हो तो यह tool बहुत ज्यादा काम आता है slip tool knowledge ज़रूर काना सुनेगा intro इसकी ज़रूर सुनेगा और devnextlevel.in website पे ज़रूर जाएएगा latest हमारा जो sample pack है सिर्फ इक 30 रुपे का यह भी आ चुका है जिसके अंदर यह सारी minor और major chords with tempo, with key ultimate chords तो यह भी ज़रूर डाउनलूड करें मिलते हैं किसी ओल एक्चे में तब तक लिए devnextlevel signing out Namaste